बिसमिल्लाइब रख्मानी वहीम, स्लाम अलेकूल फ्रेंड्स हेलो गाइस, वेलकम टू लीगल यूटूबर चैनल दोस्तों अमीद है आप सब खेरत से होंगे दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक्स पर सबसे पहले हम बात करेंगे Air Canada की latest update के बारे में सेकेंड पर हम बात करेंगे express entry के latest draw के बारे में जिसमें 6000 लोगों को invitation to apply send किया गिया है और ठर्ड पर हम बात करेंगे दोस्तों Canada के processing timing को लेकर अब चाहे वो visit visa हो, student visa हो या फिर work visa हो उनके क्या processing time चल रहे हैं उसके बारे में बात करेंगे तो चले friends करते हैं इस वीडियो को शुरू मेरा ना मैं राज़े का और आप देख रहे हैं Legal YouTuber चैनल तो चले शुरू करते हैं वीडियो को श्राट करने से बले दोस्तो बता दू कि जिलनों को ने अब देख चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो या प्ली नीचे रेड वर्टन होगा इसको दबा दो बहलें को दबाना बिल्कुल मत भूलना ताके आपको मेरा हर नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिले दोस्तो बात करते हैं सबसे पहली अपडेट की जो के Air Canada की तरफ से है दोस्तो जैसे के आप सब जानते हो के Canada travel restrictions open करने की तयारी कर रहा है जिसकी वज़ा से वो hotel quarantine plan भी खतम कर चुका है और आने वाले दिनों में आपको Canada की तरफ से travel restrictions open होती भी देखी जा सकती है लेकिन Air Canada ने पहले ही booking स्टार्ट कर दी है 23 June के लिए जब भी लोग उनसे tutor account के ओपर पूछते थे तो वो सबको एक ही reply करते थे के 23 June से जो है वो travel ban खतम हो सकता है लेकिन अब उन्होंने इंडिया के लिए flights को ban कर दिया है मजी 30 days के लिए अब इंडियन जो है वो जून में नहीं जा सकते उनको मजी 30 days तक का wait करना होगा मतलब के जुलाई तक की last तक का wait करना होगा साधी दोस्तों Air Canada का कहना है कि इंडिया के अंदर COVID-19 का जो नया variant है वो बहुत तेजी से spread हो रहा है जिसको देखते हुए इंडिया को मजी 30 days के लिए ban किया जा रहा है अब जब COVID-19 spread होना कम हो जाएगा तब ही इंडिया के लिए ban हटाया जाएगा साधी दोस्तों Air Canada ने जब इंडिया के लिए flights को ban कर दिया है तो इसका मतलब पूरा इशारा यही जाता है कि अब Canada government भी बिल्कुल इंडिया को ban करेगी जुलाई तक के लिए अब जितने भी हमारे Indians हैं उनको जो है वो 30 days का वो wait करना होगा अब हम बात करते हैं दोस्तों इसकी second update की जो के है Air Canada की तरफ से ही और यह update refund policy को लेकर है दोस्तो Air Canada ने announce कर दिया है के वो 30 days मजीद extend कर रहे है COVID-19 की refund policy को अब यह policy उनके लिए है जिन्होंने non refundable tickets buy की थी February 1st 2020 से लेकर April 13 2021 तक जिन्होंने भी इसके बीच में tickets buy की थी वो भी not refundable उनको refund वापस किया जा रहा है तो आप जो है वो request दाल सकते हो अब आप चाहो तो individually भी request दे सकते हो और चाहो तो travel agent के जरीए भी request कर सकते हो ताकि आपके पैसे आपको वापस मिल जाए और अभी तक उनका कहना है कि 40% से जादा लोग जो है वो request कर चुके हैं लेकिन उसके बाद भी उन्होंने एक मा के लिए odds को extend कर दिया है और जुलाई की 12 तारिक तक का time है इससे पहले ही जो है आपको refund के लिए जो है वो request submit करनी होगी अब हम बात करते हैं दोस्तो सेकंड अपडेट की जो के है express entry draw को लेकर दोस्तो फिर से एक और बार केनडा ने बहुत बड़ी quantity के अंदर लोग को invitation to apply send किया है अब चलते हैं इनकी official website पे और यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तो यह draw जो है वो June की 10 तारीक को निकाला गया और 6000 से जादा लोगो को invitation to apply send किये गए CRS score की बात करें दोस्तो तो 368 रहा मतलब काफी जादा cut off रहा इस बार और दोस्तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इन्होंने फिर से जो है वो Canadian experience क्लास वालों को ही invite किया है मतलब दोस्तो इस वक केनेडा सिर्फ उनी के ओपर ही जादा focus कर रहा है जो के केनेडा के अंदर मौजूद है अगर आप यहाँ पे PNP draws को देखो दोस्तों तो यहाँ पर 240 लोग को invitation to apply send किया गया और यह 9 जून को draw निकाला किया है और CRS score 711 का रहा है देखा जाए तो यह पहले की निजमत कम है एकिन अगर बात करें हम दोस्तों Canadian experience क्लास की तो इसका CRS score काफी जादा cut off रहता है अगर हम देखें दोस्तों February वाले draw को जिसके अंदर उन्होंने 27,000 लोगों को जो है वो invitation to apply sign किया था सिर्फ 75 CRS score में तो इसलिए Canada जाद तर उन्हीं पे ध्यान दे रहा है जो इस वक्त Canada में मौझूद है अब हम बात करते हैं दोस्तों third update की जो के है processing time को लेकर दोस्तों इस अफ़ते Canada ने क्या processing time में changes की है उसके बारे में बात करेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं students की तो students का अभी भी 8 weeks ही है और मुझे पता है कि काफी ज़ादा लोग ये 8 weeks दुबारा सुनने के बाद यही कहेंगे कि sir result तो आते नहीं है सिर्फ यहाँ पे 8 weeks ही show किया जा रहा है तो दोस्तो बिलकुल आएंगे लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि आप लोग का time ना increase किया जा रहा है ना decrease किया जा रहा है तो आप लोग के result बहुत जल्द आप लोग को देखने को मिल जाएंगे अब जैसे कि आपने देखा कि इंडिया की flights को भी ban किया गया है तो हो सकता है कि इंडिया से जितने भी students apply कर रहे है उनके result में और भी थोड़ा time लग सकता है अब हम बात करें दोस्तो work permit वालों की तो यहाँ पर उनका जो है वो 13 weeks था पहले और अब जो है वो 14 weeks हो चुका है तो उनका जो है वो एक week मजीद increase हुआ है अब हम बात करें दोस्तो visit visa वालों की तो हर week increase ही हो रहा है visit visa का time दोस्तों और tourist visa वालों के लिए processing time को लेकर कभी भी अच्छी news देखने को नहीं मिलती हमेशा से उनका time increase ही होता है तो जो लोग भी अभी visit visa apply करने का सोच रहे हैं तो बिल्कुल भी अभी apply करने का ना सोचें क्योंके अभी भी visit visa के जो days हैं वो 188 processing days हैं इसलिए दोस्तों बहुत जादा है तो अभी जो लोग भी apply करना चाहते हैं वो अभी apply मत करें तो friends उमीद करता हूँ कि यह आपको तमाम update पसंद आई होगी अगर please पसंद आई हो तो वीडियो को like कर देना channel को जरूर सबस्क्राइब कर देना मिलते हैं किसी next interesting video में तब तक के लिए good bye